हेलो दोस्तों, my name is Rahul Verma. So आज की वीडियो में हम सीखते हैं कि हम अपनी क्लाइंट मशीन पर अदर अदर्स यूजर्स से कैसे लॉगिन कर सकते हैं जो कि हमारे Active directory एनवायरनमेंट में है। सो सिंपली हम अपने Active directory एनवायरनमेंट पर चलते हैं। ओके, सो यहाँ पर फर्स्ट ऑफ ऑल हम चेक कर लेते हैं सी अदर यूजर जो हमारे एनवायरनमेंट में है उसकी क्रेडेंशियल है जो हम चेक कर लेते हैं। सबसे पहले हम active directory users and computer पर चलते हैं। सो हमारी यूजर का नेम है Sundar Benu. Okay, so after that इसके बाद हम चलते हैं अपने अपनी क्लाइंट मशीन पर। क्लाइंट मशीन पर चलते हैं जहाँ पर हमें जहाँ पर हमें अदर्स यूजर्स को क्या करना है, लॉगिन कराना है। सो सिंपली हम अपनी क्लाइंट मशीन पर चलते हैं और यहाँ पर हम अपनी क्लाइंट मशीन को okay and send control alt del, okay type send control alt del, okay and after that after that one second, या other user, click on other user and यहाँ पर हमारे डोमेन का नेम नेम शो हो रहा है। सो यहाँ पर हम अपने यूजर का नेम डाल देते हैं, यूजर का नाम सुंदर। ओके, इसके बाद हम यहाँ पर क्रेडेंशियल यानी कि पासवर्ड डाल देते हैं। सो पासवर्ड सिंपली पासवर्ड टाइप करते हैं। ओके ओके सो सो यह अदर यूजर है, अदर यूजर है जो कि हमारी विंडोज 8 क्लाइंट मशीन पर लॉगिन हुआ है। यह इसलिए लॉगिन हो कर पा रहा है क्योंकि यह हमारे Active directory एनवायरनमेंट में, Active directory एनवायरनमेंट में डोमेन से ज्वाइन है। सो यदि हम यदि हम Active directory एनवायरनमेंट में, Active directory एनवायरनमेंट में यूजर क्रिएट करते हैं, सो वो ऑटोमेटिकली यूजर्स क्रिएट करते हैं, वो ऑटोमेटिकली डोमेन से ज्वाइन होते हैं। सो हम अपनी क्लाइंट मशीन पर, क्लाइंट मशीन पर ए, किसी भी यूजर को जो कि हमने क्रिएट किया हुआ है अपने Active directory एनवायरनमेंट में आसानी से लॉगिन करा सकते हैं वाया वो first of all I want to user name and password and, uh, simply I want, uh, I simply simply log in user. So दोस्तों इस प्रकार आज की वीडियो हमने सीखा कि हम अपने Active directory एनवायरनमेंट के यूजर को कैसे अपने क्लाइंट मशीन में क्लाइंट मशीन में अदर्स यूजर अदर यूजर में क्या अदर यूजर में लॉगिन करा सकते हैं। सो दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही। थैंक यू दोस्तों।